प्रदेश सरकार के प्राविदिक शिक्षा एवं मुख भोक्ता मामले के मंत्री आशीश पटेल गुरुवार को रेरा गाउं में निर्मानाधिन राजकिय पॉलिटेकनिक कॉलेज का ओचक निरीक्षन किया तथा परिसर में अव्यवस्था और निर्मान कार्य पर असंतोष जाहिर करते हुए कार्यदाई संस्था के मेनेजर को कड़ी फटकार लगाई बारा विधान सभा के दौरे में जस्रा विकास खंड के रेरा गाउं सभा में जहां पर उन्होंने विद्यालय के अंदर निर्मान में बरतीजा रही लापर वाही को लेकर कार्यदाई संस्था के लोगों को कड़ी फटकार लगाई इस पॉलिटेक्निक कालेज की लागत दस करोर बावन लाख रुपे है इस अफसर पर सांसद प्रतीनिधी जियतेंद्र कुमार गुपता, फूल्चंद्र पटेल, जिलाध्यक्ष किसान मंच जमुना पार, रमेश पटेल, विधायक प्रतीनिधी आलोग पाथक, पूर्व सांसद नागेंद्र प्रसाद पटेल, पूर्व विधायक जमुना प्र यह सब तहीं जब लेबलेग वगरा सब्सक्राइब करा करें इस वह इस वह इस वह इस नहीं कंप्लीट नहीं हुआ नहीं तो मिट्टी का तो इस पर ट्रीट्मेट नहीं है अब क्या कराओगे तो आप उसको किते बार रिवाइज करवाएं तो फिर उसके बाद नहीं क्या नाम है तुम्हारा कि एक बार कराएब हो तो यह तो जब नीचे से वह आगा यह अभी इसकी है कैसे होगी तो बताओ समझाओ मुझे आपके विरुद्ध कारवाई होनी चाहिए नहीं जो भी रहा उसके विरुद्ध कारवाई उसके रिकवरी कराओ दीदी को बताओ दीदी क्लिक कर दें हम नहीं जो भी रहा हो उसके विरुद्ध कारवाई उसके रिकवरी कराओ इस तो नहीं काम चलेगा इस तरह की बिल्दिंग आप हैंड़ा चलेंगे इनके तब कालीन जो है इस रिच्छा कि आपने क्या खूबिया क्या कम्या निकली तो यह अगले एक महिने में इसको हम हैंड़ोवर करने की प्रोजीशन में आ जाएगी कारदाई सब्सक्ता मेरा तो सिर्फ इतना कहना था कि सासन की हमेशा से अप एक्छा रहती है कि गुडवस्ता पॉनकाड़ को सीगर का रहे हो और जनता को उसका जिक्तम लाफ देंगा अप यह आ जगाता है यह झाई प्रता यह झालोग ऑफ लाफ प्रता यह झालोगवस्ता यह झालोग़ यह झालोग़ झाल झाल